Hello students, welcome to our Hindi class. तो स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हम लोगों ने पायल के साहस का किताबी कार्यकलाप किया था ना बच्चों? आप सभी ने किया? ओके, तो आज हम लोग हमारी बुक फोर का पहला पार्ट शुरू करेंगे, जो कि है पार्ट सेवन बादल। यह एक बहुत ही सुंदर कविता है बच्चों, श्री प्रसाद जी द्वारा लिखी गई है। ओके बच्चों,
तो बच्चों, आपके बुक फोर में आपका पार्ट सेवन है, जिसका नाम है बादल। यह एक कविता है, यह एक बहुत ही सुंदर कविता है बच्चों। तो आज हम लोग यह कविता पढ़ेंगे। ओके बच्चों, पेज नंबर टू में आपकी कविता है बादल। इस कविता में कवि ने बादल के विभिन्न रूप रंगों का वर्णन किया है कि कैसे बादल बनते हैं, वह क्या करते हैं, यह बताया है। ओके बच्चों, इस कविता के कवि हैं श्री प्रसाद जी। श्री प्रसाद जी द्वारा लिखी गई ये कविता है बच्चों। तो अब हम लोग एक एक छंद करके इस कविता को पढ़ेंगे। हमारे प्रथम छंद है, काले काले पानी वाले आसमान में बादल आए, कैसे बादल आकर छाए। इस पंक्तियों में कवि यह कहते हैं कि कैसे आसमान में काले काले पानी से भरे हुए बादल दिखाई पड़ रहे हैं और यह कितने सुंदर लग रहे हैं। हवा पकड़कर लाती सरसर। कवि कहते हैं कि हवा इधर उधर से बादलों को पकड़कर लाती है और एक जगह इकट्ठा करती है। छाए जैसे काले कंबल लगते कितने सुंदर। कवि यह कहते हैं कि बादल जो है ऐसे लग रहा है कि काले कंबलों की तरह एक जगह इकट्ठे हुए पड़े हैं। कवि को काले बादल काले कंबलों की तरह दिखाई दे रहे हैं बच्चों, और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, है ना। तो हमारे पेज नंबर थ्री में हमारा दूसरा छंद है बच्चों, बादल पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े। इस छंद में कवि ने बादल के अलग-अलग आकृतियों का वर्णन किया है, जैसे बादल जैसे पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे। कवि को कभी तो बादल पेड़ों जैसे दिखाई दे रहे हैं, कभी भेड़ों जैसे। भेड़ मतलब शिप, शिप जैसे दिखाई दे रहे हैं, लगते जैसे चलते घोड़े। और कभी-कभी ऐसा लग रहा है कि घोड़े चल रहे हैं, उस प्रकार बादल उन्हें दिखाई पड़ रहे हैं। बन जाते हाथी के जोड़े, और कभी हाथी के जोड़े दिखाई पड़ते हैं। देख रहे हो ना बच्चों इस चित्र में घोड़े, हाथी, शिप, बादलों के आकार का।
तो दूसरा, नन्हे जलकन। जलकन मतलब पानी की छोटी छोटी बूंदें। गए भाप बन। कवि कहते हैं कि जो हमारे पानी की छोटी छोटी बूंदें हैं, वे भाप बन गए हैं और ऊपर आसमान में चले गए। उसी भाप से ठंडक पाई और फिर वही हमें पानी बरसाकर हमें ठंडक देती है है ना बच्चों? तो हमारे तीसरे छंद में कवि कहते हैं, बादल बरसे बरखा आई, करते गड़गड़ बातें बड़बड़। कवि कहते हैं, बादल जो बरसते हैं तब बरखा आती है। बरखा मतलब बारिश आती है, करते गड़गड़। कभी बादल गड़गड़ आवाज़ें करते हैं अलग अलग प्रकार की, कभी ऐसा लग रहा है वो आपस में बड़बड़ा रहे हैं। बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए। जब बारिश आती है तो पहले बिजली चमकती है ना बच्चों, वही बिजली जब चमकती है तो एक रोशनी दिखाई पड़ती है जिससे हमें अंधियारे में, अंधकार में भी रास्ता दिखाई देता है है ना बच्चों? तो हमारी दूसरी लाइन में मोर मगन मन छनन छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए। जो मोर होते हैं बच्चों, उन्हें बारिश बहुत पसंद होती है। वे बारिश के मौसम में बादलों को देखकर ही बहुत नाचने लगते हैं, गुनगुनाने लगते हैं और खुश होकर गाना गाते हैं। बादल खुश हो गाना गाए, बादल भी उन्हें देखकर खुश होकर गाना गाते हैं। ऐसा कवि को प्रतीत हो रहा है, है ना बच्चों? तो बहुत ही सुंदर कविता थी ना बच्चों? आप इसे घर में पढ़ें। ओके बच्चों, बाय बाय।